बालोद के डैंडी क्षेत्र के 30 गाँव में बिजली बंद होने की शिकायत लेकर कांग्रेस कार्यकर्ता बिजली कार्यालय पहुँचे। बिजली विभाग के अधिकारियों से विवाद होने पर अधिकारियों ने पुलिस में एक कार्यकर्ता के खिलाफ एफआईआर दर्ज करा दी। इससे नाराज कांग्रेस कार्यकर्ता कार्यालय के सामने मुख्य मार्ग में रात 12 बजे से धरने पर बैठ गए। उत्तर प्रदेश गोंडा के वजीरगंज इलाके में टोकरी गाँव में रात को सिलेंडर ब्लास्ट होने से अगल बगल के दो मकान गिर गए। चौदह लोगों को अस्पताल लाया गया, जिसमें आठ लोगों की मौत हो गई। वहीं सात लोगों को अधिक चोटें आई हैं। मध्य प्रदेश के जबलपुर में अनलॉक पर विवाद खड़ा हो गया। कपड़ा दुकान खोलने के लिए शासन ने आदेश जारी नहीं किए जाने पर व्यापारियों ने चक्का जाम कर दिया। भोपाल के सिंगरौली में डॉक्टर हरीश पाठक के निवास में देर रात पुलिस अधिकारी पहुंचकर दो घंटे तक उनके बुजुर्ग पिता से बेवजह पूछताछ करते रहे। हरीश पाठक ने पुलिस पर आरोप लगाते हुए कहा है कि सरकार जिन्हें कोरोना वॉरियर्स कहती है, उनके परिवार को आज आंदोलन वापस लेने के लिए प्रताड़ित किया जा रहा है।